है। ठीक है, बहुत बढ़िया। मजदूरी करने जाते हैं पिताजी, कभी कभी सोचता हूं अगर नौकरी ना लगी तो क्या होगा। बेटा जो ऐसा सोचता ना नौकरी नहीं लगी, उसकी लगती नहीं है। एक बात तो ये लिख दो, कॉपी पर लिख दो, कागज में लिख दो या दिमाग में लिख लो, जो ऐसा सोचता उसकी लगती नहीं है, पहली बात तो। जो माता पिता को सोच करके ये सोच लेगा कि हाँ कोई भी बाधा आ जाएगी, कोई भी ऑब्स्टेकल मेरे रास्ते में आ जाएगी, मैं भेद के पार निकल जाऊंगा। मेहनत का समय है, मेहनत करो, सीखो। अभिमन्यु बिगर सीखे ये ये अपना अंदर आत्मविश्वास लेकर के उतरा था कि मैं पार कर जाऊंगा सब कुछ। आत्मविश्वास नहीं होगा और आप सोच रहे हैं, अभिमन्यु तो तब हार गया जब उसके अंदर आत्मविश्वास था। एक आत्मविश्वास था, लेकिन हार क्यों गया? ज्ञान की कमी की वजह से, क्योंकि सातवां चक्र तोड़ना जानता नहीं था। तो आपके पास अभी समय है बच्चे, अध्ययन करो, नहीं तो आपके अंदर तो आत्मविश्वास भी नहीं है। पहले आत्मविश्वास लेके आओ, उसके बाद अध्ययन करो। सातों सातों बाधाएं खत्म करनी है आपको, वो सातों ताले तोड़ देने हैं जो आपकी सफलता के बाधक हैं, जो आपकी सफलता को रोकते हैं, फिर कोई समस्या नहीं आएगी। तो पहले तो खुद पर खुद पर यार आत्मविश्वास होना बहुत जरूरी है।